नमस्कार कक्सा आठ एक्सरसाइस 2.3 कोशन नमबर वन है निम्न समीकरनों को हल कीजिए और अपने उट्टर की जाँच कीजिए इसके दो भाग है हमें समीकरन को हल करना है यानि x, y, z जो भी चर है उसकी value निकालनी है और साथ की साथ ही उत्तर की जाँच भी करनी है आये देखते हैं सबसे पहला भाग है 3x बराबर 2x प्लस 18 तो यहां देखने वाली बात यह है कि हमें इसे हल करने के लिए क्या करना होगा सबसे पहले x वाली रखमों को एक तरफ बिना x वाली रखमों को बराबर के दूसरे तरफ यह बीच में हमने बराबर का निशान डा x वाली सारी रखमे एक तरफ तो यहां एक 2x यहां भी है 3x यहां है तो 3x यहां पहले से है इसको पहले लिख दिया 2x इसके साथ कोई निशान नहीं है यानि कि यह प्लस का निशान है और यदि यह प्लस का निशान है तो जब यह equal to को cross करके उधर जाएगा तो यह 2x का बन जाएगा minus 2x और अब बराबर के इधर 2x उधर चला गया बाकी रह गया 18 अब हम इसे हल करेंगे x वाली रकम में से x वाली रकम ही हमेशा minus होती है तो 3x में से 2x माइनस हुआ 1x उसको हम लिखते है x बराबर यहां से बच गया है 18 तो यह जो x बराबर 18 है यही इस समीकरन का हल है समीकरन के हल का मतलब होता है जो भी उसकी चरह x, y,z उसकी वाली हम निकालते हैं अब इसका दूसरा भाग हमारे परस है जाँच अब हमें अपने उत्तर की जाँच करनी है अब हमें अपने उत्तर की जाँच करनी है जाँच के लिए क्या करेंगे जो हमारा कोश्चन था 3x बराबर 2x प्लस 18 जो हमारा प्रशन था इसमें x की जगा जो आपकी x की value आई है वो भरेंगे देखो कैसे 3x की value आई है 18 तो x की जगा में लिख दूँगा 18 3x का मतलब है 3 गुना x तो यहां भी हो जाएगा 3 गुना 18 x की value है 18 ऐसे यहां पर है 2x यानि 2 गुना x x की value हमारा पास आई है 18 तो यह लिख दिया 18 इसके आगे लिखा है plus 18 हम इसे आगे हल करते जाएंगे देखो 3 गुना 18 18 तिये होता है 24 बराबर 2 गुना 18 होता है 36 प्लस यहां से आया 18 अब ध्यान से देखेंगे तो देखिए left side right side के बराबर आ गई है left hand side left hand side यह बराबर आ गई है right hand side के इसका मतलब हमारा उत्तर सही है ठीक है इसका मतलब अत्व हमारा उत्तर सही है तो इसे कहते हैं जार्ज करना आईए हम इसका एक और भाग देखते है इस प्रशन में बहुत सारे भाग है मैं उनमें से जो थोड़ी से मुश्किल है वो आपको करवा रहा हूँ इसका छटा भाग है 8 x प्लस 4 बराबर 3 x माइनस 1 प्लस 7 सबसे पहले देखेंगे लेफ्ट साइड पर है 8 x प्लस 4 बराबर राइट हैंड साइड पर यदि आप देखें तो यह है 3 x माइनस 1 ब्रैकेट में इसका मतलब यह 3 इस x से भी गुना होगा और उसके बाद इस 1 से भी गुना होगा ऐसे प्रशना पर रड़ी कर चुके हैं तो अब 3 को जब x से गुना करेंगे तो आएगा 3 x बीच में माइनस का निशान है तो माइनस 3 को जब x से गुना करेंगे तो आजाएगा 3 एकम 3 प्लस 7 इसके बाद हम क्या करेंगे सभी x वाली रखमों को एक तरफ बिना x वाली रखमों को दूसरी तरफ ले जाएगे यह देखी बीच में मैंने डाला बराबर का निशान यहां 8 x पर मैं x वाली रखमों को लेफ्ट साइड पर लेकर आ रहा हूँ तो 8 x यहां पहले से है और x वाली रखम यह है बराबर के आगे है 3 x जब यह बराबर से इधर आएगा तो इसका निशान बगल जाएगा यह प्लस 3 है जब यह उधर जाएगा तो यह बन जाएगा माइनस 3 याद रखना बच्चों साइन तभी चेंज होता है जब बराबर को क्रॉस करते है इसके बाद यहां और x वाली कोई रखम नहीं है अब यहां पर पहले से है माइनस 3 प्लस 7 अब यह है प्लस 4 जब यह उधर जाएगा प्लस का निशान बगल जाएगा माइनस में तो यह बन जाएगा माइनस 4 ठीक है अब हम इसे हल करते है 8x में से 3x निकाला 5x 8x में से 3x निकाला 5x बराबर यहां देखे हैं क्या हो गया माइनस 3 प्लस 7 प्लस माइनस माइनस 7 में से 3 निकाले 4 7 में बड़ी रखम का साइंग प्लस 4 आगे से तोरा माइनस 4 अगले step में 4-4 हो गया 0 अगले step में 0 5 इस x के साथ गुना हो रहा है जब उधर जाएगा तो हो जाएगा भाग और आगे 0 को जो 5 से भाग करेंगे किसी भी नंबर को 0 को किसी भी नंबर से भाग करें तो उसका उतरा जाता है 0 इसका मतलब x की जो value आई है वो आई है 0 x की जो value आई है x का जो मान आया है वो आया है 0 अब हमें इसे आगे हल करना है इसकी जाँच करनी है अब हमें इसकी जाँच करनी है जाँच का मतलब यही होता है कि आप अपने उतर को जाँचो कि आपका उत्तर सही है या नहीं है ठीक है जी तो सबसे पहले हमारी पास जो रकम थी 8x प्लस 4 ये देखे उपर बराबर 3 गुना x-1 प्लस 7 अब इसमें हम क्या करेंगे जहां पर भी x था जहां पर भी x था x की जगह पर हम x का मान जो आया है ये हो गया 8 गुना x की जगह 0 प्लस 4 बराबर 3 गुना x की जगह 0 माइनस 1 प्लस 7 8 को 0 से गुना किया तो आया 0 प्लस 4 बराबर यहां देखे क्या हो गया 0 में से 1 माइनस किया माइनस 1 माइनस 1 को जब 3 से गुना करेंगे तो आएगा माइनस 3 ठीक है बच्चों 0 से 1 निकाला माइनस 1 माइनस 1 को जब 3 से गुना करेंगे तो आजएगा 3 एकम 3 और 7 में माइनस का निशान माइनस 3 प्लस 7 अब ध्यान से देखें 0 में 4 प्लस किये तो उता है 4 यहां प्लस माइनस माइनस 7 में से 3 माइनस किया 4 हाज साइन बड़ी रखम का प्लस तो यहां भी आया 4 यहां भी आया 4 यानि कि left hand side बराबर है right hand side के अतह हमारा उत्तर सही है तो इस विकार से हम x का मान निकालने के बाद अपने उत्तर की जाज भी कर रहे हैं के हमारा उत्तर सही है धन्यवाद